हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel cine box office में। मल्टीपल टॉपिक्स पे इन दिस वीडियो गाइस हम बात करने वाले हैं। यहाँ पे बात करेंगे मैदान के ट्रेलर के बारे में, सेकंड सॉन्ग ऑफ योद्धा वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं, and advance booking of Shaitaan that also we are going to discuss in this video. सबसे पहले शुरुआत करेंगे guys with the advance booking of film Shaitaan. तो विद ब्लॉक सीट्स मैं आपको बता रहा हूँ, यानी कि ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन आंकड़े मैं आपको बता रहा हूँ। राइट now जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ 2.75 करोड़ के तकरीबन एडवांस बुकिंग यहाँ पे हो चुकी है online of film Shaitaan and with block seats 4.70 crore का एडवांस बुकिंग, 4 करोड़ 70 लाख विद ब्लॉक सीट्स इसका बुकिंग हो चुका है। कुछ घंटे बचे हुए हैं एंड ये जो पीरियड रहता है शाम से लेके you know रात्रि के 12 तक का, यहाँ पे बुकिंग बम्पर होती है। सो देयर आर चांसेस कि ये फिल्म साढ़े छः, छः करोड़, साढ़े छः करोड़ के बीच विद ब्लॉक सीट्स जा सकती है। ऑनलाइन में भी तीन, साढ़े तीन करोड़ तक ये जाने की कोशिश करेगी। एंड जो ट्रेंडिंग है इस फिल्म का वो है लगभग 12 से लेके 14 करोड़ रुपए, 12 से लेके 14 करोड़ के बीच कुछ भी ओपनिंग यहाँ पे शैतान BOX OFFICE पे लेते हुए दिखाई दे रहा है। अब आज अजय देवगन की मैदान का ट्रेलर भी आया। बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये पीरियड सही नहीं किया रही है, अभी शैतान आ रहा है, नेक्स्ट मंथ मैदान आएगा। मेरे भाई मैदान का जो ट्रेलर है इतना बाप लेवल का गूजबम्प्स देने वाला है ना। एक एक डायलॉग यहाँ पे, हाँ, जिसमें से वो एक डायलॉग रहता है कि हम एक दिल है, एक सोच है, एक नज़रिया, ऐसा कुछ करके है, एंड हमको जो है मैदान में बन के भी एक खेलना पड़ेगा, इस टाइप का जो कुछ डायलॉग है यहाँ पे। देखो यार मैं थोड़ा बहुत <laughs> शब्द ऊपर नीचे कर देता हूँ कई बार, बाकी इस टाइप का एक डायलॉग रहता है जो लास्ट में आता है, वो गूजबम्प से भरा हुआ है। एंड, uh, ये मुझे वही वाइब्स दे रही है, uh, जो कि चक दे इंडिया ने दिया था। एंड एक गाना इसका बहुत चलने वाला है, टीम इंडिया करके ऐसा कुछ गाना यहाँ पे ट्रेलर में थोड़ा सुनने को मिलता है, एक आधा शब्द, तो वो गाने यहाँ पे, वो गाना देखना तुम यहाँ पे इस साल छाया रहने वाला है। एंड मैदान सही मायने में BOX OFFICE पे डिस्ट्रक्शन करने की क्षमता रखती है। एंड डोंट बी शॉक अगर ये पिक्चर BOX OFFICE पे अजय देवगन के कैरियर की हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म बने, क्योंकि ट्रेलर ने तो भाई दिल जीत लिया। ऑनेस्टली कह रहा हूँ, कोई कटौती नहीं मार्क्स में, 5 स्टार दूंगा मैं ट्रेलर को। And Ajay Devgn is looking very good. उसकी वॉइस ओवर इतनी, उसकी वॉइस इतनी खतरनाक है मैन, गूजबम्प्स उसकी आवाज़ से ही आ जाते हैं, समझ रहे हो। एंड ये साल याद रखना अजय देवगन का साल होने वाला। शैतान तो बॉल ब्लॉकबस्टर होने वाली है, शैतान को कोई रोक नहीं सकता। कम बजट की फिल्म है, 100 करोड़ हलवा है उस पिक्चर के लिए। नॉर्मल भी रही तो 100 करोड़ करेगी, एंड अच्छी रही तो डेढ़ सौ, दो सौ करोड़ मारेगी। एंड फिर मैदान है, सिंघम है। ये साल अजय देवगन का साल होने वाला है। अब बात करते हैं सिद्धार्थ मल्होत्रा के सेकंड सॉन्ग योद्धा के, तेरे संग इश्क हुआ। तो देखो दोस्त, यहाँ पे कई फिल्मों के साथ होता क्या है, एक गाना अच्छा रहता है, बाकी गाने नॉर्मल होते हैं। लेकिन यहाँ पे जब आपका पहला गाना अच्छा निकले एंड सेकंड गाना और भी अच्छा निकल जाए, जो कि तेरे संग इश्क हुआ गाना है, तो समझ जाओ आपकी पिक्चर को चलने से कोई रोक नहीं सकता, आपकी पिक्चर चलने वाली है। एंड uh, ये फिल्म अभी तक जो योद्धा के साथ चीज़ें घटित हो रही हैं, टीजर, ट्रेलर, गाने, गाइस ये इनफ है बताने के लिए कि योद्धा क्या लेवल की फिल्म होने वाली है। अभी तक सब कुछ पॉजिटिव जा रहा है फिल्म के साथ, कुछ भी नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ा है। And I am curious to know कि इसका ओपनिंग क्या लगेगा। हालांकि मैं ओपनिंग को उतना मैटर नहीं करता, उतना फर्क नहीं पड़ता, उतना केयर नहीं करता ओपनिंग का। फॉर मी अगर कंटेंट अच्छा तो एक सात आठ करोड़ ओपनिंग वाली फिल्म लंबा चलेगी, दस करोड़ का ओपनिंग देने वाली ओ माय गॉड डेढ़ सौ करोड़ करेगी, ये मुझे पता है। तो मैं ओपनिंग बेसिकली अगर योद्धा का आठ सा, सात आठ करोड़ भी आएगा तो चलेगा मुझे। लेकिन यहाँ पे अभी जो चीज़ें योद्धा के साथ हो रही है, the film is likely to take ten crore opening, even even more than ten crore हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे ये खतरनाक वाली वाइब्स देके जा रही है। जो सेकंड गाना है अरिजीत सिंह की वॉइस कमाल की लगी है एंड राशि खन्ना की केमिस्ट्री सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ। मुझे वही डर था कि यार कहीं दिशा पटानी को ये लोग साला लव एंगल के रोल में ना ला लें, क्योंकि वो एक्ट, वो एक्सप्रेशनलेस एक्ट्रेस है, वो एक, वो उस एक्ट्रेस को घंटा कुछ नहीं आता, तो वही मुझे डर था। इन्होंने एक परफेक्ट एक्ट्रेस को लिया है यहाँ पे लव एंग, यहाँ पे लव एंगल के लिए सिद्धार्थ मल्होत्रा के, एंड राशि खन्ना के साथ उसकी केमिस्ट्री लग भी रही है। दिशा पटानी ऐसे ही रोल में ठीक है, वो यहाँ पे उसको ज़्यादा मेहनत वाले काम मत दो। She is like Katrina Kaif, she is like Jacqueline Fernandez, जो कि सिर्फ सो पीस के लिए होती हैं फिल्मों में, उससे ज़्यादा उनका कोई योगदान नहीं रहता, और वो योद्धा में बिल्कुल वैसे ही समझ लो, समझ रहे हो। यहाँ पे मैन सिद्धार्थ है एंड राशि खन्ना है, एंड केमिस्ट्री दोनों की ज़बरदस्त है। सेकंड गाना भी ब्लॉकबस्टर है, होने वाला है, मुझे काफ़ी पसंद आया। एंड ये फिल्म डेफिनेटली अच्छी रही तो चलने वाली है, एंड मे बी शायद एक विलन से ऊपर ये फिल्म कलेक्शन कर सकती है। So right now would want to leave, see you in the next.